आपको स्वागत करती हूँ आज अपने चैनल सिधी टिप्स पर जिसमें मैं कोशिश करती हूँ कि आपके साथ कुद न्यू प्रोड़क्ट सेयर कर सकूँ तो आज भी मैं आपके साथ एक प्रोड़क्ट सेयर करने वाली हूँ इसके लिए आप पूरी वीडियो मेरे बनी रह आप कर चुके हैं तो थैंक्यू सो मच तो फ्रेंट सेयर डाक्टर केयर का वैपोराइजर ओल इन वन कॉमन कोड़ के लिए है ब्रहनाइज चेस्ट के लिए स्टफी हैड और नोज कंडिशन फे फीवर अस्तमा लेरिनाइट्स और फ्राइट इरिटेशन यानि गली में स्टीमर है आज मैं एक स्टीमर आपके साथ सेयर करने जा रही हूं और प्रोफेशनल इलेक्रोनिक वैपोराइजर और ये इसकी कार्ड़ोर की पैकेजिंग है आउटर पैकेजिंग मैं इसको आपको दिखाती हूं अंदर इसमें क्या निकलता है तो फ्रेंट्स अक्तर हमे स्टीम ले सकते हैं उसी के लिए स्टीमर है और फ्रेंट्स आप इसे घर में अगर आप अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी यूज कर सकते हैं क्योंकि फेसल में भी हमें स्टीम लेते हैं और जिससे जो हमारा जो फेस होता है वो क्लीन होता है जो अंदर के उसके पोर हो जाता है तो हम जो है इतना बड़ा एक बड़तन लेता है उसे गैस पर रखता है उसके बाद हम उसे स्टीम लेते हैं टावल से ढखे तो वह थोड़ा डेंजर हो जाता है तो उसके लिए हम अगर हमारे हमारे गले में थ्रॉट में कुछ इरिटेशन है या हमारी नोज इसका टू यह थ्री यह फोर और यह फाइव निकलते हैं इसमें और इनको जो है इसके अंदर इस तरीके से लगाते हैं इसको और यह जो इसका प्लग है स्विच बोर्ड में इसको लगाना होता है और इसके बाद आपको इस पर इस तरीके से रखकर अगर आपने इस तरीक अपने पूरे फेस पर इससे स्टीम ले सकते हैं अगर आपको cold वगरा है तो खाली आप नोज में लेना चाहते हैं तो इस तरह से आप सिफ नोज में अपने स्टीम ले सकते हैं एक यह भी छोटा सा है बट यह मुझे कोई जादा यूश्फुल नहीं लगता नहीं है तो इसल खालने लेना है सेफ हाल इसमें पानी क्योंकि अगर पानी दब खौलने लगता है तो इस तरह से दशन अबारा कर थोड़ी देर में में यह जो वाटर यह उबलने लगेगा और भाप इसमें से बाहर आने लगे तो फ्रेंट्स यह देखिए इसमें से इस तरीके से भाप निकलने लगी है और आप इसके सामने डायरेक्टर आइसे करके और आप अपनी इस्टीम ले सकते हैं तो फ्रेंट्स इस्टीम लेते अरव आप आपको थोड़ा करना है आपको फेस के अंदर ज्यादा ड्राप निकलती है तो आपको अपनी आइस किलोज करनी होते हैं तो थोड़ा बैलेंस दूर से इस चीजिए बना करखें तो बैटर है फ्रेंट्स यह तो थी पहली ट्रिक इ तो आपको क्या करना है कि आपको इस वाटर में जो एक कैपसूल आते हैं विक्स वाले उनको इसमें डालना है और उसके बाद वह इसके साथ जब भाप बनेगी तो वह कनवर्ट हो जायेगा रौप आपकी नोज अगर बंध है या गले में इरिटेशन है तो वह उसके लिए तो फ्रेंड्स यह देखिए यह इस तरीके से इसकी भाप निकलने लगी है और आपको इसके दूर से ही नोज में इसके अपनी भाप लेनी है थोड़ा दूर रखना है आपको फेस ताकि जादा भी आपको इस तरह से लेनी है और अगर आप चाहें तो आप जो नॉर्मल विक होती है उसको भी इस पानी में डालकर उसकी भाप आप ले सकते हैं और ये जब बंद कर देते हैं तो यह जब अधीरे इसमें से फिर अब हम खतम होने लगते है अगर अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो मैं इसको इसका जो लिंक है वो दिस्क्रिप्टिन बॉक्स में दे दूंगी अगर थोड़ी सी भी गले में तो हमने रहे होता है तो हम इसकी इसकोस टीम लेकर और फ्रेश फील करते हैं तो फ्रेंटर के रखाटे रहे हैं दूसरी कंपीनियों के हाते है अलग-अलग वैराइटी के और इसके बारे में इसकी इस पर इंस्ट्रेक्शन भी दी हुई है कि प्योर फ्रेश टैप वाटर एस पर रिक्वार्मेंट आपको फ्रेश जो वाटर है रिक्वार्मेंट के अकॉर्डिंग आपको उसमें लेना है अटेज्ट रिक्वार्ड अटेज्मेंट ऑन टॉप लग इन शुच इट ओन स्विच आफ और रिमूव प्लग आफ्टर यूज और जब आपको यह यूज नहीं करना तो इसका स्विच आफ करके प्लग इसका नि आपको आपको जो पानी है इसमें गाइस प्लग लगाने से पहले ही पुट अन करना है उसके बाद नहीं करना है वारना इलेक्ट्रिक सौक का भी खत्रा हो सकता है तो फ्रेंट्स यह तो थी आज की मेली फूल वीडियो अगर थोड़ी सी भी हैलफुल लगी हो तो वीडिय कर दीजेगा और गाइस मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सी यू बावाज